स्वागत है आपका india tv में, मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। पाकिस्तान में गजब का तमाशा चल रहा है। चुनाव से भागने की कोशिश में शहबाज सरकार ऐसे ऐसे बहाने दे रही है कि पाकिस्तानी भी शर्म से पानी पानी हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट में शहबाज सरकार के रक्षा मंत्रालय ने कहा कि चुनाव इसलिए नहीं किए जा सकते क्योंकि भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ चुनाव के दौरान पाकिस्तान में भारी तबाही फैलाने की प्लानिंग कर रही है, जबकि हकीकत तो यह है कि पाकिस्तान पहले ही तबाही और बर्बादी की गर्त में है। भारत को इसके लिए कुछ भी करने की जरूरत ही नहीं है और पाकिस्तान की आवाम से लेकर एक्सपर्ट भी यह सच्चाई जानते हैं।
रॉ के डर से थर थर कांपा pakistan. पाकिस्तान में रॉ ने रोके चुनाव। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के डर से पाकिस्तान की शहबाज सरकार ने चुनाव ही रद्द कर दिए।
अगर आप इतने कमजोर हैं कि लोग आपको घर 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 में घुस घुस के मार रहे हैं, अपने अपना होमवर्क करें, अपने आप को डिफेंड करें। आपकी एजेंसियां किधर हैं? कह देते हैं कि राह आपके घुसी भी है।
जो अपने जवान बिफरे हुए हैं, जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, उसको काबू पाने के लिए हिंदुस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा चलाया जाए। जनाब बोलना ये है कि हमने हिंदुस्तान के ऊपर चढ़ दौड़ना।
इलेक्शन कमीशन ने भी ये कहा था कि सिर्फ उनको फंड्स चाहिए, बल्कि सिक्योरिटी का मामला उनकी जानिब से नहीं उठाया गया था। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहना कि मुल्क में अनार्की फैल सकती है और इंतखाबात जो है वो अक्टूबर में ही होना साजगार है।
india आप देखें वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग पे लग गया, गाड़ियों की, मोबाइल्स की, उसकी जो अपना उसका रुपया है वो 75 मुल्कों में अब चल रहा है। दुबई में वो अपना पैसा यूटिलाइज कर सकते हैं, अपना पैसा यूज़ कर सकते हैं। हम लोग वहीं के वहीं खड़े हुए हैं।
इमरान खान का कहना है कि जनरल बाजवा भारत से दोस्ती चाहते थे, फौज उनका एहतसाब करे। साबिक सदर आसिफ जरदारी ने दावा किया है कि जनरल बाजवा मार्शल लॉ के इशारे दे रहे थे।
पाकिस्तान का पूर्व प्रधानमंत्री सिर पर बाल्टी रखकर घर से निकल रहा है कि कहीं गोली ना पड़ जाए। इमरान खान के घर पर बुलेट प्रूफ गेट लगाया जा रहा है कि गोलियां दनदनाता कोई हमलावर अंदर न घुसाए।
लाहौर में इमरान खान की रिहाइशगाह पर नया बुलेट प्रूफ गेट पहुंचा दिया गया है। नए गेट पर 12 से 15 लाख रुपए लागत आई है। जराये के मुताबिक ज़मान पार्क में इमरान खान की रिहाइशगाह के नए बुलेट प्रूफ गेट की लंबाई 16 फुट और चौड़ाई 10 फुट है। इमरान खान की रिहाइशगाह का पहला गेट पुलिस ऑपरेशन के दौरान क्रेन के जरिए तोड़ दिया गया था।
खुद के मुल्क के ये हाल हैं और पाकिस्तान की सरकार दोष दे रही है भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ को। चुनाव टालने के लिए पाकिस्तान के रक्षा मंत्रालय ने सुप्रीम कोर्ट में एक रिपोर्ट जमा की है।
इस रिपोर्ट में लिखा है कि रॉ ने पाकिस्तान की कमजोरियों की पहचान कर ली है। चुनावी माहौल में रॉ इन कमजोरियों पर चोट करेगी। चुनाव के दौरान रॉ हमला करवाने की प्लानिंग में है और चुनाव के दौरान रॉ का ऑपरेशन पाकिस्तान के लिए बड़ा खतरा बन जाएगा।
अब इसमें मैं बताना ये चाहूंगा दर हकीकत हो क्या रहा है। दोनों पार्टियां अगले इलेक्शन के लिए अपना अपना नैरेटिव जो है वो अडॉप्ट कर रही हैं। नून लीग मुझे लग रहा है दहशतगर्दी पे इलेक्शन लड़ेगी और खान साहब महंगाई के ऊपर इलेक्शन लड़ेंगे। अब दहशतगर्दी का जो चक्कर है उसको उन्होंने शोर डालना शुरू कर दिया, भारत भारत भारत। ये बड़ी पुरानी स्टोरी है, ये चूरन बहुत पुराना हो चुका है। फंड ना मिल रहे हो अमेरिका से तो आपने CIA के साथ जोड़ देना होता है, मुसाद के साथ जोड़ देना होता है, आपने रा के साथ जोड़ दे। जब आप अपना खुद का होमवर्क नहीं करते तो लोगों को उनके ऊपर इल्जाम तराशी करने का क्या फायदा है। और दूसरा, अगर आप इतने कमजोर हैं कि लोग आपको घर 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 में घुस घुस के मार रहे हैं, अपने अपना होमवर्क करें, अपने आप को डिफेंड करें। आपकी एजेंसियां किधर हैं? कह देते हैं कि राह आपके घुसी भी है, वो आपकी मर्जी से घुसी होगी, अगर घुसी है तो आपने उसको घुसने दिया होगा तो वो घुसे होंगे वो।
हाल ही में जनरल आसिम मुनीर ने भी पाकिस्तान के कोर कमांडर की एक बैठक की। इस बैठक का लब्बो लुआब भी यही रहा कि पाकिस्तान के बर्बाद हालात का सारा ठीकरा भारत पर फोड़ा जाए।
कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में मैंने आपको बताना है कि हुआ क्या, फैसले क्या लिए गए। जो दोगली पॉलिसी है ये बड़ी गौर तलब बात है। जो अपने जवान बिफरे हुए हैं, जो पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, उसको काबू पाने के लिए हिंदुस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा चलाया जाए। लेकिन असल में ये कहा गया है कि कामिंग मेजर्स लिए जाएं ईस्टर्न बॉर्डर को, हमारा जो बॉर्डर है हिंदुस्तान के साथ, उसको ठंडा करने के लिए वहां पे कामिंग मेजर लिए जाएं। मतलब हाथी के दांत दिखाने की ओर, खाने की ओर। जनाब बोलना ये है कि हमने हिंदुस्तान के ऊपर चढ़ दौड़ना, ये कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के अंदर जो नतीजा सामने अखज़ हुआ है, जो फैसला हुआ है, ये भी हुआ है।
पाकिस्तान में सीधा सीधा मसला यह है कि शहबाज सरकार और फौज किसी भी कीमत पर चुनावों से भागना चाहते हैं, क्योंकि दोनों को डर है कि चुनाव हुए तो इमरान खान जीत जाएंगे। लिहाजा भारत से खतरे का हिस्टीरिया फैलाकर, रॉ का डर दिखाकर चुनाव टालने की कोशिश की जा रही है। पाकिस्तानी चुनाव आयोग भी सुप्रीम कोर्ट में फौज के इशारे पर ही नाच रहा है।
चीफ जस्टिस pakistan ने ये कहा कि इससे पहले सिक्योरिटी सूरत हाल पर जो है वो इलेक्शन कमीशन ने भी ये कहा था कि सिर्फ उनको फंड्स चाहिए, बल्कि सिक्योरिटी का मामला उनकी जानिब से नहीं उठाया गया था। लेकिन अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये कहना कि मुल्क में अनार्की फैल सकती है और इंतखाबात जो है वो अक्टूबर में ही होना साजगार है, तो ये तशवीशनाक बात है। उसके अलावा आज अदालत ने तमाम सियासी जमातों को नोटिस जारी किए हैं। चीफ जस्टिस pakistan ने कहा है कि पहले ही जो है वो मामलात में बहुत देर हो चुकी है, इस मामले को मज़ीद तूल नहीं देना चाहते। 14 मई की तारीख करीब है।
चुनाव टालने के लिए शहबाज सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अब तक ऐसी ऐसी दलीलें दी हैं जिन्हें सुनकर पाकिस्तानी शर्म से डूब मर रहे हैं। कहा गया कि pakistan नाकाम मुल्क है, कहा गया कि pakistan दिवालिया हो चुका है, कहा गया कि मुल्क में चुनाव कराने के पैसे ही नहीं हैं, कहा गया कि pakistan में दहशतगर्दी बेकाबू है और अब कहा जा रहा है कि pakistan को रॉ से खतरा है।
हम ये कह रहे हैं कि सियासी जमातों को आपस में बैठना चाहिए। हम तो एस्टेब्लिशमेंट को भी कहते हैं कि आप भी साथ बैठ जाइए। छोटे छोटे बच्चों को 10-10 साल से लेके 17 साल के बच्चों को उठाया जाता है, उन्हें बरहना किया जाता है, उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। मुझे आप बताएं, इन हालात में आप कैसे मुज़ाकरात करेंगे? इमरान खान के घर के ऊपर रोज़ नया हमला हो जाता है। तो बुनियादी तौर के ऊपर या तो हुकूमत के अंदर एक एलिमेंट है जो चाहता है कि मुज़ाकरात या किसी तरफ कोई बात ना हो, या फिर ये सारे गैर संजीदा लोग हैं।
pakistan की सुप्रीम कोर्ट भी दूध की धुली नहीं है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल इमरान खान के मोहरे की तरह काम कर रहे हैं। इमरान को हर केस में जमानत मिलती जा रही है, ये भी सुप्रीम कोर्ट की ही मेहरबानी है।
मामला ये है कि ये लॉबीइज्म है। मैं जुडिशल कमीशन का हिस्सा रहा हूँ 10 साल जी बतौर लॉ मिनिस्टर पंजाब के। खुदा की कसम कोई भी अपॉइंटमेंट जो है ना वो मेरिट या कंपिटेंस की बुनियाद के ऊपर भले हो सो हो, लेकिन उसके पीछे आपको एक सीधी सीधी जो है वो लॉबी नज़र आती है। जब ये लॉबीइज्म होगा तो फिर ये ऐसे फैसलों की फिर किस तरह से जो है वो कदर होगी और ऐसे फैसले किस तरह से जो है वो परवान चढ़ेंगे। एक जज साहब जो है वो एलिवेट हो रहे थे लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में। उस वक्त जनरल फैज़ साहब जो है वो ISI के यानी DGI थे, वो मारे जा रहे थे, मरे जा रहे थे।
इमरान की शरीफ खानदान से जितनी दुश्मनी है उतनी ही दुश्मनी जनरल आसिम मुनीर से भी है। इमरान के दोनों दुश्मन दोस्त बन चुके हैं और अपने इसी ताकतवर दोस्त के दम पर Shehbaz Sharif pakistan की सुप्रीम कोर्ट को भी जूते की नोक पर रख रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा हुक्म दिया है कि स्टेट बैंक इलेक्शन कमीशन को पीर तक 21 अरब रुपए दे। गवर्नर स्टेट बैंक ने अदालत को बताया है कि 21 अरब रुपए दे सकते हैं।
सवाल पैदा हो, मसला क्या है? मसला है PDM election नहीं कराऊंगी, कराया तो मारी जाऊंगी। तो नहीं मैं पता नहीं पंजाब नहीं जाऊंगी, नहीं इलेक्शन नहीं कराऊंगी, कराया तो मारी जाऊंगी। ये बदनीयत है। स्टेट बैंक ने इलेक्शन कमीशन को रकम अदा कर भी दी तो हुकूमत को नई वारदात शुरू कर दी।
जनरल आसिम मुनीर ने कौमी असम्बली के इन कैमरा सेशन में दो बातें की हैं। उन्होंने कहा कि नए पुराने pakistan की बहस छोड़कर हमारे pakistan की बात करनी चाहिए।
इसमें दो बातें हैं। नया pakistan, पिछले pakistan के बारे में हमारे एक बुज़ुर्ग कहा करते थे कि उसकी कहानी है प्लंडर लूट मार, ब्लंडर भयानक गलतियां और सरेंडर्स, ये क्या मेंटालिटी है ओ भाई। लेकिन उनका भी बंदोबस्त हो जो हमारा pakistan लूट के बाहर ले जाएं और उनसे पूछने वाला भी कोई ना हो। अच्छा, रह गया हमारा pakistan, तो हमारा pakistan, बाप को यह कहने की जरूरत नहीं होती मैं तेरा बाप हूं, उसके करतूत बोलते हैं।
pakistan में इस वक्त एक तरफ सुप्रीम कोर्ट है तो दूसरी तरफ फौज, लेकिन पलड़ा फौज का भारी है, क्योंकि कोर्ट को काबू करने के लिए फौज और आईएसआई कई जजों के ऑडियो लीक सिलसिलेवार निकाल रहे हैं।
इस मुल्क में हिस्टोरिकली और आज भी जो आपकी एस्टैब्लिशमेंट है, आपकी फौज है, उनका कोई आईनी रोल नहीं है, वो मुदाखलत करती है। वो एक ऐसी पार्टी है जिसको इससे दूर रहना चाहिए, और क्योंकि उनके पास ताकत है, क्योंकि उनके पास फोर्स है, मजीद हम डिटेल्स में जा सकते हैं कि उनके पास और क्या कुछ है जिसकी बुनियाद पे वो ब्लैकमेल करते हैं, और सियासतदान जो हैं वो इस पावर बैलेंस में कमजोर हैं। जिस तरह इमरान खान के को फैसिलिटेट किया गया, बाकी सबको खत्म करने की कोशिश की गई। फौज की मुदाखलत हो हमारी जमहूरियत में, फौज की मुदाखलत हो हमारी सियासत में, फौज को आप ग्लोरीफाई करें उनके रोल को।
शहबाज सरकार चुनाव टालने के लिए भारत और भारत की खुफिया एजेंसी रॉ से खतरे का झूठा बहाना गढ़ रही है, जबकि खुद इमरान खान दर्जनों बार अपनी हत्या की साजिश रचने के लिए pakistan के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और आईएसआई चीफ को जिम्मेदार ठहरा चुके हैं। एक बार फिर इमरान ने ईद से पहले खुद पर हमले की आशंका जताई है।
क्यों हमारे ये हालात हैं आज कि दुनिया में घुटनों पे फिर रहे हैं, भीख मांगते हुए फिर रहे हैं, मुल्क गरीब है लेकिन पाकिस्तानी अमीर तरीन है, अरबों रुपए की इनकी प्रॉपर्टीज बाहर हैं लेकिन मुल्क गरीब है। गुलाम कौम आगे नहीं बढ़ सकती, सिर्फ आजाद इंसान ऊपर जाते हैं। और असल में ला इलाहा इल्लल्लाह उधर से ही आज़ादी शुरू होती है। जब आप ये बयान करते हैं कि अल्लाह तेरे सिवा मैं किसी के सामने नहीं झुकूंगा, तो ये आपका आज़ादी का सफ़र शुरू हो जाता है कि जब तक हम इस मुल्क में अदल और इंसाफ नहीं पैदा करेंगे और उसके लिए जंग नहीं लड़ेंगे, हम आज़ाद नहीं होंगे। और जब तक हम आज़ाद नहीं, हम ऊपर नहीं जा सकते, हमारी परवाज़ ऊपर नहीं जाएगी। जब हिंदुस्तान में कोई आया ऐसा हुक्मरान जिसने इंसाफ कायम किया, खुशहाल हो गया, क्योंकि वो इंसाफ करने वाले थे, वहां खुशहाली आ गई। जो इंसान खौफ के ऊपर काबू नहीं पाता उसने आज तक बड़ा काम नहीं किया।
pakistan की आम आवाम पहले ही मान चुकी है कि भारत से दोस्ती और रिश्ते सुधारने में ही pakistan की भलाई है। इमरान खान भी पहले से ही भारत की नीतियों की तारीफों के पुल बांधते रहे हैं। अब उनके समर्थक भी भारत की तरक्की में अपना भविष्य तलाश रहे हैं।
1949 में चाइना आज़ाद होता है, आज देखे बड़ी इकॉनमी में वो आ रहा है। आपके साथ india है, वो आजकल बड़ी इकॉनमी में। आपको कोई दिन नज़र आ रहा है कि हम भी दोबारा खड़े हो जाएंगे?
india आप देखें वो अपनी मैन्युफैक्चरिंग पे लग गया, गाड़ियों की, मोबाइल्स की, उसकी जो अपना उसका रुपया है वो 75 मुल्कों में अब चल रहा है। दुबई में वो अपना पैसा यूटिलाइज कर सकते हैं, अपना पैसा यूज़ कर सकते हैं। हम लोग वहीं के वहीं खड़े हुए हैं। जितना जिस हिसाब से इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है ना, 2-3 साल खान साहब के आने के बाद भी लगने हैं, लेकिन हम खान साहब के साथ खड़े हैं। इन जैसे लोग जो बड़ी बड़ी कोठियों में बैठे हुए हैं उनको क्या पता ये क्या चीज़ें। रोड पर रहने वालों से पूछें कि उसका इलाज हो रहा था, वो जाकर रोटी खा लेता था, वो सो जाता था। उन लोगों से पूछें तो वो बताएंगे कि इमरान खान के दौरे हुकूमत किस तरह बेहतर था। मतलब तुम कोई अपने नाम की शर्म रख लो, अपनी अपनी उम्र की शर्म रख लो। तुम्हें अभी भी मुंह भर भर के गालियाँ पड़ रही हैं, लेकिन इन लोगों में शर्म नहीं। अब हम लोगों को पता है कि आप आर या पार लगेंगे तो ही यहाँ से उठेंगे, वरना तो अवाम यहाँ से उठने वाली नहीं है।
फौज के इशारे पर नाच रहा शरीफ कुनबा और शहबाज सरकार पाकिस्तान के मौजूदा हाल के लिए इमरान खान को जिम्मेदार ठहरा रहा है। जाहिर है दोनों के दुश्मन एक हैं तो एजेंडा भी एक ही होगा।
उसके जो नालायकी, नाअहली, चोरी और करप्शन की वजह से जो मुल्क के अंदर गंद डाला, जिस डस्टबिन को वो आज अपने सर पर और मुंह पर डालकर फिरता है शख्स, उसके हकाइक आपको बताने बहुत ज़रूरी हैं। जो मौजूदा हुकूमत ने न सिर्फ वो गंद साफ़ किया और कर रहे हैं। चंद अल्फाज में ये कहना चाहूँ कि ना मुल्क में अवाम की रोटी छोड़ी, ना आटा छोड़ा, ना चीनी छोड़ी, मुल्क की मईशत को तबाह किया, मुल्क की फ़ॉरेन पॉलिसी को तबाह किया, कश्मीर का सौदा किया, और ये तमाम वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से आज मुल्क के अंदर महंगाई है, मुल्क के अंदर बेरोज़गारी है, और आज शर्मिंदगी और ढिटाई के साथ कहते हैं कि हम बहुत पॉपुलर हैं।
india TV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।